जय हिंद, राधे राधे, जोहार। मैं आपका GS एजुकेटर रोहित कुमार स्वागत करता हूं अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे। जो wifistudy यानी ntpc सुबह 9 बजे मंडे टू संडे। जैसा कि आपको पता है कि जो आपके शेड्यूल है सुबह 9 बजे से लेके 9:30 बजे gs, फिर 9:30 बजे से लेके साइंस, यानी जितने सारे सब्जेक्ट आएंगे आपके gs में सब कुछ इंक्लूड होगा। मेरी आवाज आ रही है आप तक? मैं दिख रहा हूं, विजिबल हूं? अगर मेरी आवाज आ रही है आप तक तो जरा थंब दिखाना सर, बिल्कुल आपकी आवाज प्रॉपर तरीके से पहुंच रही है। मेरी आवाज आ रही है बच्चे? तो आज ntpc में याद करिए कि 40 क्वेश्चंस आपके सिलेबस में दिए हुए हैं। ये रहा सिलेबस। अगर मैं देखूं general awareness की तो 40 सवाल आपको देखने को मिलते हैं। कितने बच्चे? 40 सवाल देखने को मिलेंगे। और इस 40 में से जो एग्जाम में 35 लेकर आएगा वो ntpc का किंग हो जाएगा, यानी सीबीटी पास कर जाएगा। तो सीबीटी पास करने के लिए आपको कम से कम जो कट ऑफ हम लोग मान के चलते हैं आपको 80 प्लस पार करना होगा हर हाल में, 80 प्लस लाना होगा। इसके लिए आपको gs बहुत बड़ा रोल अदा करेगा क्योंकि टाइम टेकिंग कम लगता है। यानी 90 मिनट, 1.5 घंटे, 90 मिनट 100 सवाल। कई बार ऐसे बच्चे होंगे, कई बच्चे ऐसे होंगे एग्जाम हॉल में कि सारा सवाल भी नहीं पढ़ पाएंगे, क्वेश्चन भी नहीं पढ़ पाएंगे सारा। इतनी स्पीड और एक्यूरेसी मेंटेन करनी होगी आपको। तो अभी से ही कमर कस लीजिए क्योंकि अभी से आपके लिए लगभग 70 दिन समय है। 70 दिन इसलिए क्योंकि फेस्टिवल में टाइम गुजार दोगे, दुर्गा पूजा, दीपावली और एक बड़ा फेस्टिवल आ गया आपके लिए आईपीएल। कई सारे बच्चे बिजी हो गए होंगे आईपीएल में। भैया हर साल आईपीएल आएगा, बस इस बार छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो आज ऑल इंडिया लाइव टेस्ट में 40 क्वेश्चंस मिलेंगे। 40 क्वेश्चन के लिए 20 सेकेंड का टाइमर होगा। इस 20 सेकेंड के टाइमर में देखते हैं कौन सही सही जवाब लगा के आता है। Are you ready guys? तो लिख दो सर बिल्कुल तैयार हैं हम, लिख दो सर बिल्कुल तैयार हैं। और देखो एक चीज समझना कि अगर आप 2021 में सीजीएल की तैयारी कर रहे हो, सीएचएसएल की तैयारी करो, एमटीएस की तैयारी करो या जो भी तैयारी करो एसएससी स्टेट लेवल की, तो आप ज्वाइन कर सकते हो हमारे साथ, जहां पर मैं वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं 4 से 5 में एसएससी वाले सेगमेंट में जो गोल होना चाहिए आपका एसएससी। इसके अलावा आपको स्पेशल क्लास मिलता है बच्चे 10:15 में, जो विदाउट ऑप्शन देखते हो 10:15 बजे, फिर 5:35 में देखते हो आप मॉक टेस्ट, ये आपके लिए। और आज संडे है तो आप याद रखना 6 बजे शाम को मिलेंगे 50 करंट अफेयर्स के साथ, 50 करंट अफेयर्स के साथ।
इसके अलावे ntpc का क्रैश कोर्स जो 21 सितंबर से यानी कल से शुरू हो रहा है दोपहर 12 बजे प्लस पे अनअकैडमी पे। तो अब तक अगर ज्वाइन किए हैं तो टाइम याद रखना दोपहर 12 बजे, जिसमें से सारे सब्जेक्ट कवर करेंगे। और नहीं ज्वाइन किए हैं तो जल्दी से ज्वाइन करिए बाबा टिन कोड लगा के, जिसमें से मैथ और रीजनिंग सब कुछ मिलेंगे। ठीक है बच्चे, चलिए सवाल नंबर 1 आपके सामने ये रहा। In which year was the UNO awarded the Nobel Peace Prize? UNO को किस वर्ष में नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया था? 1975, 1999, 2001 या 2012? सवाल नंबर 1, जल्दी। यूएनओ को किस वर्ष में नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया था? तो यूएनओ को नोबेल शांति पुरस्कार 2001 में मिला था। कब मिला था बच्चे? 2001 में। अब जरा सा कमेंट बॉक्स में बताना कि 2001 में नोबेल शांति पुरस्कार यूएनओ को मिला, साथ में किसे मिला था? यूएनओ के तरफ से कौन रिसीव किया था? जल्दी, यूएनओ के तरफ से कौन रिसीव किया था? यूएनओ के तरफ से कौन रिसीव किया था? माइका का जवाब 2001, बहुत बढ़िया। नीरज वैद्य 2001, रोजी शेख 2001, क्या बात है। तो बच्चे संयुक्त राष्ट्र और उसके महासचिव कोफी अन्नान जो उस समय थे, कोफी अन्नान को एक बेहतर संगठित और अधिक शांतिपूर्ण दुनिया के लिए उनके काम के लिए शांति का नोबेल पुरस्कार मिला था कि नहीं मिला कोफी अन्नान को? अब सवाल बनता है कि अगर पूछ दे कि कोफी अन्नान को कब मिला, तो आप 2001 ही लगाना, कुछ और मत लगा देना। आई बात समझ में? 2001 लगाना, कुछ और मत लगा देना, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। चलिए देखिए नेक्स्ट सवाल। The battle that lead to the foundation of Muslim power in India was, Bharat में मुस्लिम शक्ति की नींव रखने वाला युद्ध कौन सा था? तराइन का प्रथम युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध, पानीपत का प्रथम युद्ध, पानीपत का द्वितीय युद्ध। सवाल नंबर 2, जल्दी। हाँ, घाना के थे, बहुत बढ़िया। तो भारत में मुस्लिम शक्ति की नींव रखने वाला समझना, तराइन का पहला युद्ध होता है 1191 में गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच, तो इसमें से गोरी हारता है। दूसरा 1192 के बीच तराइन का युद्ध, यहीं से जब पृथ्वीराज चौहान हारता है और यहीं से मुस्लिम सत्ता की शुरुआत भारत में हो जाती है, तराइन का द्वितीय युद्ध। अगर मैं पानीपत का प्रथम युद्ध की बात करूं तो आपको याद होना चाहिए 3 पानीपत के युद्ध हुए हैं। कौन कौन बच्चे? तो एक 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी, 1556 में अकबर और हेमू, 1761 में मराठा और अहमद शाह अब्दाली। अब डेट की बात करें, 21 अप्रैल 1526, 5 नवंबर 1556, 14 जनवरी 1761, ये आपके सामने।
कहानी खत्म हो गया नहीं? चलिए सवाल number 3, exponential growth of cells is a characteristics feature of, कोशिकाओं की घातांकीय रूप से वृद्धि किसकी विशेषता है? Tissue culture cells, multicellular organisms, unicellular organisms या एम्ब्रियो भ्रूण। सवाल नंबर 3, जल्दी। रविशंकर जी आप भैया पढ़ते हो तो नोट कर लिया करो, पहले से भी पढ़े हो, कितने पीडीएफ रट्टा मारोगे, समझने का प्रयास करिए। तो देखो समझना, कोशिकाओं की घातांकीय रूप की बात करें ना तो ये कैंसर को डिनोट करता है, यानी जो कैंसर हमारा है, ट्यूमर जो बढ़ता है तो किस रूप में बढ़ता है? एक्सपोनेंशियल रूप में बढ़ता है ट्यूमर हमारा। वही कहता है ऊतक संवर्धन कोशिका, टिश्यू कल्चर सेल्स, क्या होगा? टिश्यू कल्चर सेल्स होगा, बिल्कुल याद रखना, क्या होगा? टिश्यू कल्चर सेल्स, ठीक है। सवाल नंबर 4, जल्दी। In which year the first telegraph line between Calcutta and Agra was opened? Calcutta और आगरा के बीच किस वर्ष पहली टेलीग्राफ लाइन खोली गई थी? जल्दी जल्दी। कलकत्ता और आगरा के बीच, कलकत्ता और आगरा के बीच किस वर्ष पहली टेलीग्राफ लाइन खोली गई थी? ये रहा आपके लिए टाइमर, जल्दी। कैंसर का अध्ययन ऑन्कोलॉजी, क्या बात है। तो कलकत्ता और आगरा के बीच पहली टेलीग्राफ लाइन की बात करें तो ये खोली गई थी 1854 में। अब दो सवाल बनेंगे आपके लिए। पहला सवाल क्या बनेगा? पहला सवाल बनेगा कि कल पहली बार टेलीग्राफ लाइन भारत में शुरू हुआ था 1851 में। कब हुआ था? 1851 में। और कलकत्ता और आगरा के बीच 1854 में किसके समय? डलहौजी के समय। किसके समय? डलहौजी के समय। तो पहली बार 1851 में कहां से कहां तक? तो ये समझ लेना, कलकत्ता और डायमंड हार्बर के बीच, हुगली पर व्यस्त शिपिंग मार्ग के बीच पहले टेलीग्राफ लाइन अक्टूबर 1851 में। लेकिन 1854 तक कलकत्ता और आगरा के बीच और आगे या बंबई और मद्रास जुड़ा। अगर ओवरऑल पूछता कि पहली बार टेलीग्राफ लाइन कब शुरू की गई तो आप क्या कहोगे? 1851, 1851। क्या कहोगे बच्चे? 1851 पहली बार। लेकिन अगर कलकत्ता और आगरा पूछता है तो 1854 होगा, 1854 होगा। याद रखना दोनों चीजें, ठीक है, डलहौजी के समय में। हाँ, पहला एसटीडी कानपुर टू लखनऊ, क्या बात है। सवाल number 5, the first prime minister to give a speech in Hindi at the United Nations General Assembly, संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन थे? जल्दी।
बताओ सवाल नंबर 5 जल्दी बताओ। कमेंट्स धीरे आते हैं मतलब समझ में आ गया कि भैया स्पीड आपकी बहुत कम है। क्या बात है, वाजपेयी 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 वाजपेयी, बहुत बढ़िया। जितने लोग वाजपेयी लगाए हैं उन्हें मिलता है बिल्कुल 100 में 100 में एक मैं रख लेता हूं 00 मार्क्स। भैया पर पहले प्रधानमंत्री की बात करते हैं तो पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे, 2019 में इन्होंने हिंदी में भाषण दिया है। वाजपेयी जी प्रधानमंत्री ना थे, बिल्कुल याद रखना, वाजपेयी जी प्रधानमंत्री नहीं थे जब उन्होंने भाषण दिया है, वो मोरारजी देसाई के समय में मंत्री थे। क्लियर, मोरारजी देसाई के समय में मंत्री थे। तो मोदी जी ने 2019 में भाषण दिया है संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में। पहले कौन थे? तो मोदी जी है। प्रधानमंत्री की बात किया मैंने प्रधानमंत्री पूछा, क्या पूछा मैंने? प्रधानमंत्री पूछा। ऐसा नहीं पूछा कि भाषण देने वाले पहले भारतीय। अगर भारतीय पूछता तो निश्चित रूप से आप अटल बिहारी वाजपेयी के साथ जाते। अब देखो, अटल बिहारी वाजपेयी ने पहली बार 1977 में संयुक्त राष्ट्र महासभा के 32वीं सत्र को तत्कालीन प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई के नेतृत्व वाली जनता पार्टी सरकार के तहत विदेश मंत्री के रूप में संबोधित किया था। तो क्या होगा? विदेश मंत्री यानी फॉरेन मिनिस्टर या एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर। क्लियर है? अरे बात समझ में? आगे देखो सवाल नंबर 6, अब तक आसान सवाल, जल्दी। हाँ हाँ, पहले बता दिए बी वाजपेयी, इस बात बोलती है मैंने भी मोदी बताया सर। गलत बात, गलत बात मत बोलो। ब्रिटिश संसद में चुने जाने वाले पहले भारतीय का नाम बताइए क्या हुआ? सवाल नंबर 6। तो शशि जी मैंने कराया तो फिर भी गलती बता दिया आपने। ब्रिटिश संसद में चुने जाने वाले पहले भारतीय दादा भाई नौरोजी, कई बार बता चुके हैं, जरा बताइए पार्टी का नाम क्या था? Liberal party. अगर आपको लगता है सर ये लिबरल पार्टी था तो जरा सा कमेंट बॉक्स में बिल्कुल थंब दिखा देना कि सर बिल्कुल लिबरल पार्टी था ये, ठीक है। तो दादा भाई नौरोजी पहले भारतीय जिन्होंने ब्रिटिश संसद में चुने गए। इसके अलावा क्या सवाल बनेगा? देखो और सवाल क्या बनेगा। दादा भाई नौरोजी की बात करें, पहले पारसी अध्यक्ष 1886 में कलकत्ता अधिवेशन में ये कांग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं। 1906 में स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया किनके द्वारा? तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा। गांधी को महात्मा कहा गया दादा भाई नौरोजी के द्वारा कि रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा? गलत बात, रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा था, ठीक है। आर.एन. टैगोर ने गांधी जी को क्या कहा था? महात्मा की उपाधि। इसके बाद दादा भाई नौरोजी की बात करें तो the grand old man, क्या कहेंगे? Grand old man, grand old man कहेंगे, ठीक है। गोपाल कृष्ण गोखले गांधी जी के पॉलिटिकल टीचर गोपाल कृष्ण गोखले। आगे देखिए, भारत सरकार द्वारा किसान की आय दोगुनी करने के लिए किस समिति की नियुक्ति की गई? कोठारी आयोग, बिमल जालान, अशोक दलवई, केवी राव। सवाल नंबर 7, जल्दी। भारत सरकार द्वारा किसान की आय दोगुनी करने के लिए एक समिति बनाई गई थी, कमेटी बनाई गई थी। उस कमेटी का नाम था अशोक दलवई। क्या नाम था? अशोक दलवई। क्या रहेगा बच्चे? अशोक दलवई था जो किसान की आय दोगुनी करने के लिए समिति बनाई गई, कमेटी बनाई गई। याद रहेगा? याद रहेगा, क्योंकि कुछ करंट क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे आपसे। तो अशोक दलवई ने रिपोर्ट सौंपा था। तो किसान की आय दोगुनी करने के लिए राष्ट्रीय वर्षा, समझना, राष्ट्रीय वर्षा क्षेत्र प्राधिकरण के सीईओ अशोक दलवई की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति की नियुक्ति की गई। अब देखना ये कितने बड़ी सवाल है। आपको पता है एग्रीकल्चर स्टेट लिस्ट में आता है, राज्य सूची में आता है। तो ये सिफारिश किए साहब कि जो एग्रीकल्चरल मार्केटिंग है, कृषि विपणन है, उसको समवर्ती सूची में लाया जाए, जिससे राज्य सरकार भी अपना कानून बनाएंगी, केंद्र सरकार भी अपना कानून बनाएंगी और कृषि विपणन और रसद में अधिक से अधिक निजी क्षेत्र की भागीदारी की सिफारिश की है। यानी हर जगह प्राइवेट सेक्टर को बिल्कुल घुसेड़ दो। पता ना क्या हो गया हम इस गवर्नमेंट को, हर जगह प्राइवेट सेक्टर संविदा। किसी ने सही कहा कि सरकार को भी अब संविदा पे रखना चाहिए, एक साल सरकार काम करे तो ठीक है, ना तो भैया वापस। राइट टू रिकॉल, इसीलिए इलेक्शन रिफॉर्म में, चुनाव सुधार में एक दिया गया ऑप्शन राइट टू रिकॉल, यानी मुझे अपने सांसद और विधायक को बुलाने का अधिकार दिया जाए कि भैया आप काम ना कर पाए, दूसरे नंबर पर था उसे मौका दिया जाए। ठीक है। सवाल नंबर 8, मोहित कुमार जी, एक इनकम तय किया गया है जो भारत में पर कैपिटा इनकम है, उस पर कैपिटा इनकम को डबल करना है किसानों का। जल्दी। देश में किस क्षेत्र में सबसे अधिक सिंचित भूमि है? Which area has the highest irrigated land in the country? तो क्या होगा? उत्तर प्रदेश। यानी सबसे अधिक सिंचित भूमि की बात करें, क्या होगा? उत्तर प्रदेश होगा। क्या होगा? Uttar Pradesh. Which area has the highest irrigated land in the country? देश में किस क्षेत्र में सबसे अधिक सिंचित भूमि है? उत्तर प्रदेश है, बिल्कुल याद रखना। क्या होगा बच्चे? उत्तर प्रदेश सबसे अधिक सिंचित भूमि। जाहिर सी बात है क्षेत्रफल ज्यादा है, जनसंख्या भी ज्यादा है, और सबसे बड़ी चीज कि जितनी भी हिमालय से निकलने वाली बड़ी बड़ी नदियां हैं वो उत्तर प्रदेश से ही होकर जाएंगी, चाहे गंगा की बात करें, यमुना की बात करें। क्या होगा? यूपी होगा। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश में 14.49 मिलियन हेक्टेयर सिंचित भूमि है जो भारत में सबसे अधिक है, याद रखना। सवाल नंबर 9, चलिए, How many parliamentary seats are in Delhi? Delhi में कितने संसदीय सीट हैं? जल्दी। दिल्ली में संसदीय सीट की बात करेंगे तो क्या होगा? 10 होगा। क्यों बच्चे? 3 राज्यसभा, 3 राज्यसभा, 7 लोकसभा और 70 विधानसभा। हमें एक चीज नहीं समझ में आता, आप लोगों से एक शिकवा शिकायत है, शिकवा शिकायत क्या कि जब भी पार्लियामेंट्री सीट पूछते हैं आप केवल लोकसभा याद रखते हो। भाई राज्यसभा कौन याद रखेगा बता दो। भाई फनी वीडियो नाम बदल देना आज के बाद, 70 लोकसभा सीट नहीं है, ये विधानसभा सीट है। आई बात समझ में? तो बच्चे बिल्कुल ये याद रखा करो, ऐसे क्वेश्चन अगर गलती करोगे तो बहुत मुश्किल होगा। टोटल संसदीय सीट की बात किया तो कितना होगा? 10 होगा, क्योंकि संसद में हम राज्यसभा और लोकसभा दोनों को तो काउंट करेंगे, दोनों को एमपी बोलेंगे। सवाल नंबर 10, जल्दी। पिछले क्लास का पीडीएफ नहीं था, अच्छा ठीक है बच्चे मैं देख लूंगा, ठीक है। Which of the following organ tissue of human body is most sensitive into intake of lead? निम्नलिखित में से कौन सा अंग उत्तक मानव शरीर के सीसे के सेवन के लिए सबसे अधिक संवेदनशील है? तो क्या होगा? मस्तिष्क हमारा सबसे ज्यादा संवेदनशील है, सबसे ज्यादा मस्तिष्क, क्योंकि एक बार कॉमा लग गया ना तो जल्दी फुल स्टॉप लगने में देर नहीं लगता है। तो क्या होगा? ब्रेन। क्या होगा? ब्रेन होगा। ब्लड की बात करें तो फ्लड कनेक्टिव टिश्यू, तरल संयोजी उत्तक है ये, तरल संयोजी उत्तक, ठीक है। क्लियर है बच्चे? ठीक ना? क्या होगा? ब्रेन होगा, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। चलो, तो brain is the most sensitive part in human body with respect to lead poisoning. विषाक्तता का नेतृत्व करने के संबंध में मस्तिष्क मानव शरीर का सबसे संवेदनशील हिस्सा है, सबसे संवेदनशील हिस्सा है। आगे देखो नेक्स्ट सवाल, सवाल number 11, the Udaipur wildlife sanctuary is located in which state? Udaipur वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है?
जल्दी भैया पढ़ लो, काहे कमेंट करते हो, अलग पढ़ाएंगे ये पढ़ाएंगे, फिर सीख ना पाओगे, आधे घंटे तक ऐसे ही कमेंट करते रहोगे। उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार में है, राजस्थान मत लगाना। कई लोग राजस्थान लगाएंगे, देखना, कई लोग राजस्थान लगाएंगे, देख लो। राजस्थान, हरियाणा, राजस्थान, हरियाणा, बहुत बढ़िया। जैसे उदयपुर दिखा होगा आंखें बिल्कुल खुल गई होगी, अब तो मेरा एक नंबर पक्का, लेकिन पता नहीं यार गूगली लगा हुआ है बिहार। तो उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है, जो लगभग 9 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। कहां? बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है। कितने लोगों का चालान कटा जरा दिखाओ थंब। सर बिल्कुल हमारा चालान कट गया। कितने लोगों का चालान कटा? सवाल number 12, in which year Uttaranchal was renamed as Uttarakhand. आज का क्वेश्चन का लेवल देखने के बाद आपको यह अंदाज लग जाएगा कि आपकी तैयारी किस लेवल पे है, आपकी तैयारी किस लेवल पे है। जल्दी। तो किस वर्ष उत्तरांचल का नाम उत्तराखंड कर दिया गया? 2007 में उत्तराखंड नाम रखा गया उत्तरांचल से। कब रखा गया? 2007 में। अब देखो, बिहार के 27वें राज्य उत्तरांचल को 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश से विभाजित किया गया था। इसका नाम बदलकर जनवरी 2007 में उत्तराखंड कर दिया गया। एक चीज और समझना, 1 नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ अलग हुआ एमपी से, 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड अलग हुआ यानी उत्तरांचल, और 15 नवंबर 2000 को झारखंड अलग होता है। 2 जून 2014 को 29वें राज्य के रूप में तेलंगाना अलग हुआ और 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश बना और 26 जनवरी 2020 को, 26 जनवरी 2020 को आपने क्या देखा कि आप दमन और दीव और दादरा नगर हवेली को इंक्लूड कर दिया गया। तो जितने भी नए राज्य बने मैंने आपको बता दिया, मैंने आपको बता दिया, ठीक है। सवाल नंबर 13 कहता पूरा is a strategic for rural development in India. पूरा भारत में ग्रामीण विकास के लिए एक रणनीति है। यह अवधारणा पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वारा दी गई थी। पूरा का पूर्ण रूप क्या है? पूरा का पूर्ण रूप क्या है? जल्दी।
जल्दी जल्दी, पूरा का पूर्ण रूप क्या है? तो पूरा का पूर्ण रूप होगा provision of urban amenities to rural areas. ये पूरा का फुल फॉर्म है। क्या होगा? पूरा का फुल फॉर्म है, ठीक है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी सुविधाओं का प्रावधान भारत में ग्रामीण विकास के लिए एक रणनीति है, जिसकी कॉन्सेप्ट किसने दिया? पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने अपने पुस्तक लक्ष्य 3 बिलियन में चर्चा की गई, जो सृजन पाल सिंह के साथ लिखा गया था, याद रखना ये, ठीक है। सवाल number 14, in which year legislative council in Tamil Nadu was abolished? Tamil Nadu में किस वर्ष विधान परिषद को समाप्त कर दिया गया था? बताइए क्या होगा। अच्छा, लीक हो गया था, ओके, तो बढ़िया है ना, लीक हो गया तो आपके लिए लॉटरी निकल गई। लीक हो गया तो एक नंबर तो ज्यादा पा लिया आपने। Love you my, love you dear. बताओ जल्दी बताओ, तो क्या होगा? 1986 में, 1986 में तमिलनाडु में विधान परिषद को समाप्त कर दिया गया, अबॉलिश कर दिया गया। आप अभी वर्तमान समय में कितने राज्यों में लेजिस्लेटिव काउंसिल है? तो आपको पता होना चाहिए आर्टिकल नंबर 169 से हम लेजिस्लेटिव काउंसिल बना सकते हैं और हटा सकते हैं। अभी कम बात करना, बहुत बात करते हो आप तो, यानी कहां 6 राज्यों में, कहां कहां पे? कर्नाटक, यूपी, महाराष्ट्र, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। उड़ीसा में बनाने की बात चल रही है, बना नहीं है। आंध्र प्रदेश में हटाने की बात चल रही है, हटा नहीं है। That's it, that's it, ठीक है। सवाल नंबर 15, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट रिलीजन, विश्व का सबसे बड़ा धर्म जनसंख्या के लिहाज से कौन है? जल्दी। विश्व का सबसे बड़ा धर्म जनसंख्या के लिहाज से, बहुत मजेदार, सनातन धर्म मारोगे मुझे पता है, ईसाई धर्म जनसंख्या के लिहाज से, जनसंख्या के हिसाब से क्या होगा? ईसाई है। क्या होगा? ईसाई है, क्रिश्चियन है, बिल्कुल याद रखना। क्या बच्चे? क्रिश्चियन। क्लियर? तो कहता है सर ईसाई धर्म दुनिया की आबादी का लगभग 1/3 है और दुनिया का सबसे बड़ा धर्म है। एक अध्ययन में पाया गया कि ईसाई दुनिया की आबादी का लगभग 32% हिस्सा है। इसके बाद मुसलमान, हिंदू तीसरे नंबर पे हैं, इसके बाद बौद्ध और यहूदी है। हिंदू तीसरे नंबर पे है, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। सवाल नंबर 16, जल्दी। Who among the following laid the foundation of Shalimar and Nishat Garden in Kashmir? निम्नलिखित में से किसने कश्मीर में शालीमार और निशात गार्डन की नींव रखी थी? आज कई ऐसे क्वेश्चंस आपको पहली बार दिखेंगे।
किसने कश्मीर में शालीमार और निशात गार्डन की नींव रखी? तो जहांगीर ने रखा था। पता है नाम क्या रखा था शालीमार का? <coughs> शालीमार का नाम था, अर्थ था abode of love, abode of love, जिसको हिंदी में कहते हैं प्यार की चादरें। प्यार की चादरें इतनी खूबसूरत बनाई गई थी। तो जहांगीर की जो पत्नी थी ना, मेहरुनिसा, जिसको नूर जहां कहते हैं, उनके प्यार में, उनकी याद में बनाया गया था। कहां? कश्मीर में। कहां? कश्मीर में, याद रहेगा। और शाहजहां की बात करें, शाहजहां की पत्नी का नाम क्या था? अर्जुमंद बानो बेगम, जिसे मुमताज महल कहते हैं, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। तो जहांगीर कश्मीर में शालीमार और निशात गार्डन का संस्थापक था। इसे 1619 में बनाया गया था। निशात बाग डल झील के पूर्वी भाग में बना एक सीढ़ीदार मुगल उद्यान है, जो भारत के जम्मू और कश्मीर के केंद्र शासित प्रदेश में श्रीनगर के करीब मौजूद है। आगे देखो सवाल number 17, Which of the following painting is also known as Palgai Padam? निम्नलिखित में से किस पेंटिंग को पालगई पदम के नाम से भी जाना जाता है? तंजावुर पेंटिंग, मैसूर पेंटिंग, मधुबनी चित्रकला या पट्टचित्र। सवाल नंबर 17, जल्दी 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 जल्दी। किस पेंटिंग को पालगई पदम के नाम से जानते हैं? तंजावुर पेंटिंग, मधुबनी चित्रकला बिहार में। अभी भी एक लड़का एक लड़की को कहा, भाई मैं तुम्हारे याद में ताजमहल बना दूं, बेचारे को जमीन ही ना मिला। आजकल जमीन मिलता कहाँ है? और ताना शाहजहां है ना मुमताज महल है। आजकल हर बार मुमताज चेंज, शाहजहां चेंज, और जमीन तो है ही नहीं। तो याद रखना, पुराने समय थे जो बनाए गए। तो पालगई पदम तंजावुर पेंटिंग को और मधुबनी चित्रकला ये बिहार के लिए फेमस है, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। तो तंजावुर पेंटिंग एक शास्त्रीय दक्षिण भारतीय चित्रकला है। इस प्रकार की पेंटिंग कहां बनाई जाती है पता है? लकड़ी पर और कैनवास पर बनाई जाती है। इसे स्थानीय भाषा में पलगाई पदम भी कहते हैं, ठीक है। आगे देखो सवाल नंबर 18, अब तक का सबसे आसान सवाल, अब तक का सबसे आसान सवाल, Who is the father of botany? वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? जल्दी। Who is the father of botany? वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? जल्दी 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 जल्दी। क्या हुआ, बहुत हंसी आ रही है आपको, क्या बात है, बहुत हंसी आ रही है। थियोफ्रेस्टस। देखो वनस्पति विज्ञान के पापा थियोफ्रेस्टस हैं, अरस्तु बायोलॉजी के और जूलॉजी के पापा हैं। और कैरोलस लिनियस की बात करें, father of taxonomy, father of द्विनाम पद्धति टैक्सोनॉमी, जिस टैक्सोनॉमी जिसे हम द्विनाम पद्धति कहते हैं, कैरोलस लीनियस है, ये आपके सामने है।
सवाल number 19, jet streams are usually found in the, jet stream आमतौर पर कहां पाए जाते हैं? एक्सोस्फीयर, मेसोस्फीयर, ट्रोपोस्फीयर, आयनोस्फीयर। सवाल नंबर 19, जल्दी। जेट स्ट्रीम बच्चे देखने को मिलेगा आपको क्षोभ मंडल में, जहां मौसमी घटनाएं घटती है, जहां एटमॉस्फेरिक फेनोमिनन होता है, मौसमी घटनाएं घटती है। आयन मंडल की बात करें, मध्य मंडल में आपका उल्का पिंड टकराता है आकर कहां? मध्य मंडल में। तो ट्रोपोस्फीयर में जेट स्ट्रीम देखने को मिलता है। That means jet धाराएं, जेट स्ट्रीम पृथ्वी की सतह से 5 से 9 मील ऊपर ऊपरी क्षोभ मंडल में स्थित है, पृथ्वी के वायुमंडल की परत जहां हम रहते हैं और सांस लेते हैं। ठीक है। सवाल number 20, Which of the following university was founded by Rampal, the ruler of Pal dynasty? निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय की स्थापना पाल वंश के शासक रामपाल ने की थी? विक्रमशिला, नालंदा, जगदल, उदंतपुरी। सवाल नंबर 20, जल्दी। जेट स्ट्रीम आरडीएक्स बाबा, जेट स्ट्रीम मतलब तेज गति से हवाएं, तेज गति से हवाएं। ठीक है बाबा। किस विश्वविद्यालय की स्थापना पाल वंश के शासक रामपाल ने की थी? देखो विक्रमशिला आप जानते हो धर्मपाल, ये भी पाल वंश का। उदंतपुरी जानते हो ये गोपाल, ये भी पाल वंश का। नालंदा जानते हो कुमारगुप्त। और जगदल यूनिवर्सिटी पता कहां है? ये वेस्ट बंगाल के बांकुड़ा में। वेस्ट बंगाल का बच्चा को पता होगा, बांकुड़ा, बांकुड़ा वेस्ट बंगाल के बांकुड़ा में मौजूद है, बिल्कुल याद रखना। ठीक है, तो जगदल बंगाल में स्थित है और पाल शासक रामपाल द्वारा स्थापित किया गया था। नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर 21, मौर्य सिंहासन पर आसीन होने से पहले अशोक निम्नलिखित में से किसका वायसराय था? सवाल नंबर 21, मौर्य सिंहासन पर आसीन से पहले बात करें तो अशोक निम्नलिखित में से किसका वायसराय था? तक्षशिला का। अब देखो समझना कितने क्वेश्चन कैसे हैं। पहले ये उज्जैन का गवर्नर रहता है, तक्षशिला में रिवोल्ट होता है और तक्षशिला में रिवोल्ट को कंट्रोल करता है और फिर अशोक यहां का गवर्नर बना दिया जाता है बिंदुसार के द्वारा। तो क्वेश्चन क्या पूछा? सिंहासन पर बैठने से पहले कहां का गवर्नर? तक्षशिला का। याद करिए जब मैंने मौर्य डायनेस्टी पढ़ाया था तब आपको कहा कि भैया जब दोनों में ऑप्शन रहेगा इस तरह के सवाल में तो आप तक्षशिला के साथ जाना, उज्जैन के साथ नहीं। गवर्नर दोनों का है लेकिन गद्दी पर बैठने से पहले वो तक्षशिला का भी गवर्नर था, ये याद रखना। सवाल number 22, Who was the first Indian to be the president of World Health Assembly? विश्व स्वास्थ्य सभा के अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन थे?
जल्दी। विश्व स्वास्थ्य सभा के अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन थे बच्चे? राजकुमारी अमृत कौर, जो पहली स्वास्थ्य मंत्री रही हैं नेहरू जी के कैबिनेट में, जो पहले स्वास्थ्य मंत्री रही हैं नेहरू जी के कैबिनेट में, राजकुमारी अमृत कौर, याद रखना, ठीक है, राजकुमारी अमृत कौर। आगे देखो सवाल नंबर 23, किस राज्य ने ई स्कूटर रिक्शा के लिए सब्सिडी योजनाओं की घोषणा की है? जल्दी। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने ई स्कूटर रिक्शा के लिए सब्सिडी योजनाओं की घोषणा की है। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने राज्य में बैटरी चालित दोपहिया और तिपहिया वाहनों के लिए एक सहायता योजना की घोषणा की है। सवाल नंबर 24, जल्दी। बिल्कुल हिमांशु जी, पीडीएफ मिल जाएगा बच्चे। भारत के पहले जो exclusive private jet terminal, Bharat के पहले अनन्य निजी जेट टर्मिनल का उद्घाटन किस हवाई अड्डे पर किया गया? तो आपको याद रखना होगा Indira Gandhi international airport New Delhi, Chhatrapati Shivaji Maharaj Mumbai, Kempegowda Bengaluru, Cochin Kerala, ठीक है। तो भारत के पहले अनन्य निजी जेट टर्मिनल का उद्घाटन केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने 17 सितंबर 2020 को दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे किया था। सवाल नंबर 25, उस नदी का नाम जिसका पानी काकरापार परियोजना द्वारा उपयोग किया जाता है? महानदी, तुंगभद्रा, दामोदर, ताप्ती। सवाल नंबर 25, जल्दी। भैया काकरापार याद रखना पड़ेगा, ये कहां है? काकरापार गुजरात, तो ताप्ती होगा। दामोदर शोक बंगाल, तुंगभद्रा ना महानदी, महानदी की बात करें तो उड़ीसा, जिस पर सबसे लंबी बांध हीराकुद बांध लोकेट है। तो काकरापार परियोजना ताप्ती नदी पर स्थित है, जो काकरापार में स्थित है। नेक्स्ट सवाल जल्दी। बेटा दामोदर झारखंड में चले जाओगे, कहां देखोगे दामोदर पर?
विश्व बैंक के वार्षिक मानव पूंजी सूचकांक में भारत को किस स्थान पर रखा गया था? India was ranked at which position on the World Bank's annual human capital index? तो भारत को 116वें स्थान पर रखा गया है। कहां पे? भारत को 116वें स्थान पर रखा गया है, बिल्कुल याद रखना। तो विश्व बैंक के वार्षिक मानव पूंजी सूचकांक के नवीनतम संस्करण में भारत का पोजीशन 116 है। नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर 27, जल्दी। सवाल नंबर 27, निम्नलिखित में से किस राज्य में छत पर खेती की जाती है? पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, उत्तराखंड। महानदी को कहते हैं सुमन। किस राज्य में छत पर खेती की जाती है बच्चे? तो उत्तराखंड पर, उत्तराखंड राज्य में छत पर खेती की जाती है। ये इंपॉर्टेंट है, ये सवाल पूछा गया है उत्तराखंड पीसीएस में, ठीक है। आगे देखो सवाल नंबर 28, किस राज्य में सिंचाई की तुंगभद्रा परियोजना स्थित है? Maharashtra, Karnataka, Tamil Nadu, Kerala. In which of the following state is Tungabhadra project of irrigation? तो किस राज्य में सिंचाई की तुंगभद्रा परियोजना स्थित है? कर्नाटक में तुंगभद्रा परियोजना। इसलिए मैंने तुंगभद्रा नदी के बारे में नहीं बताया था उसमें। तो तुंगभद्रा नदी कहाँ? कर्नाटक में है। कहाँ है? कर्नाटक में, बिल्कुल याद रखना। सवाल नंबर 29, बेटा पीडीएफ आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में पीडीएफ मिल जाएगा आपको, ठीक है, परेशान ना हो बच्चे। किस निर्माण कंपनी ने भारत के नए संसद भवन के निर्माण के लिए बोली जीता है? तो किसने जीता? टाटा ग्रुप ने जीता। किसको हराया? तो टाटा ग्रुप ने लार्सन एंड टुब्रो को हराया, लार्सन एंड टुब्रो को हराया और हराकर जीता। 16 सितंबर 2020 को बिड हुआ था, ठीक है, क्लियर है बच्चे? आगे देखो सवाल number 30, where is the tomb of Maharaja Ranjit Singh located? Maharaja Ranjit Singh का मकबरा कहां स्थित है? कपूरथला, अमृतसर, पटियाला, लाहौर। सवाल नंबर 30। और मैं बता दूं कि 10:15 पे जो आप देखते हो विदाउट ऑप्शन अनअकैडमी पे स्पेशल क्लास ज्वाइन करने मत भूलना। और कल से तो भैया महाराजा रंजीत सिंह का मकबरा कहां है? लाहौर में। और महाराजा रंजीत सिंह का राजधानी भी कहां? लाहौर है, याद रखना। कहां पे? लाहौर है। It's a very very important for coming exam. Maharaja Ranjit Singh किस मिसल के थे? तो सुकर चकिया मिसल के थे। 16 मिसल था, सुकर चकिया मिसल के थे। किस मिसल के थे? सुकर चकिया मिसल, ठीक है। तो महाराजा रंजीत सिंह 1780 से 1839 पंजाब का शेर कहा जाता है। पंजाब के एक सिख शासक थे, उनका मकबरा पाकिस्तान के लाहौर में स्थित है, पाकिस्तान के लाहौर में स्थित है, ठीक है। आगे देखो सवाल नंबर 31, याद रखना कल दोपहर 12 बजे जो 5000 सवालों की श्रृंखला है उसमें से शुरुआत की जा रही है, जिसमें से पहले हिस्ट्री है। जैसे कंप्लीट होगा 15 लेक्चर, इसके बाद फिर पॉलिटी, फिर ज्योग्राफी, फिर साइंस एंड टेक, सबसे लास्ट में करंट अफेयर्स, क्योंकि आपको पता है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर 3 महीने करंट अफेयर्स को ऐड करना पड़ेगा। तो क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश के तरंगदैर्ध्य में किसको अवशोषित करता है? रेड और ब्लू को एब्जॉर्ब करेगा, रेड और ब्लू को एब्जॉर्ब करेगा, ग्रीन को क्या करेगा वो? रिफ्लेक्ट करेगा। क्लियर आई बात समझ में? तो क्लोरोफिल लाल और नीली रोशनी को अवशोषित करता है और रिफ्लेक्ट करता है किसे? हरे रंग की रोशनी को रिफ्लेक्ट करेगा, बिल्कुल याद रखना है, it's very very important. ठीक है, बीओडी का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of BOD? BOD का पूर्ण रूप क्या है? Biological oxygen deficit, biological oxygen difference, biological oxygen demand या बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिस्ट्रीब्यूशन। सवाल नंबर 32। तो जिसने सब्सक्रिप्शन लिया याद रखना कल 12 बजे जुड़ना जरूर, रेफरल कोड बाबा 10। तो बीओडी का पूर्ण रूप क्या होगा बच्चे? बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, यानी हम नदियों के जो प्रदूषण की स्थिति को जानते हैं कैसे? ऑक्सीजन की घुली हुई मात्रा से, ऑक्सीजन की घुली हुई मात्रा से हम पता लगाते हैं नदियों का प्रदूषण। ठीक है, तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड एक निश्चित समय अवधि में निश्चित तापमान पर किसी दिए गए पानी के नमूने में मौजूद कार्बनिक पदार्थों को तोड़ने के लिए एक एरोबिक जैविक जीवों द्वारा आवश्यक घुली ऑक्सीजन की मात्रा है, बिल्कुल याद रखना ये। ठीक है, सवाल number 33, which of the following hydroelectric projects does not belong to Tamil Nadu? कौन सी जल विद्युत परियोजना तमिलनाडु से संबंधित नहीं है? जल्दी। हाँ लिटन साहब क्विज होगा, पहले क्लास कर लेंगे तब क्विज होगा। जल विद्युत परियोजना तमिलनाडु से संबंधित नहीं है, इडुकी, बिल्कुल क्विज होगा, अभी मैं कोड बता दूंगा आपको, ठीक है बच्चे। तो कौन सी जल विद्युत परियोजना तमिलनाडु से संबंधित नहीं है? इडुकी। इडुकी कहां? ये केरल में है। इडुकी कहां जाएगा? ये केरल। बाकी बात सब के सब कहां? सवाल नंबर 24, 34, जल्दी।
हाँ, एसओसी कैटेगरी में सौरभ। किशन गंगा किसकी सहायक नदी है? झेलम। किशन गंगा किसकी सहायक नदी है? पेरियार। भैया पेरियार तमिलनाडु के बीच विवाद है, तो पेरियार भी कहां जाएगा? पेरियार भी तमिलनाडु निकलेगा, बिल्कुल याद रखना। तो किशन गंगा किसकी सहायक नदी है? झेलम की। तो भैया किशन गंगा नदी भारत में जानी जाती है, पाकिस्तान में इसे नीलम नदी कहते हैं, बिल्कुल याद रखना। झेलम नदी की एक सहायक नदी है, झेलम नदी की एक सहायक नदी है, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। सवाल number 35, the young chicks come out of eggs within how many days after being hatched by the hen? मुर्गी द्वारा अंडे दिए जाने के कितने दिनों बाद युवा चूजे अंडे से बाहर आते हैं? 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, जल्दी। विकास जी वो तमिलनाडु, ठीक ना। तो मुर्गी द्वारा अंडे दिए जाने के कितने दिनों बाद? 3 सप्ताह बाद। कितने बाद? 3 सप्ताह बाद ये चूजे अंडे से बाहर आ जाते हैं, ठीक है। सवाल number 36, the Indian Institute of Science is located at, भारतीय विज्ञान संस्थान कहां स्थित है? जल्दी। The Indian Institute of Science is located at, भारतीय विज्ञान संस्थान कहां स्थित है? बैंगलोर में। कहां पे? बेंगलोर में स्थित है, बेंगलुरु में स्थित है, बिल्कुल याद रखना। सवाल नंबर 37, अंगोला और नामीबिया निम्नलिखित में से किस रेखा से विभाजित होते हैं? सवाल नंबर 37। बेटा कहा गया है हिंदी में मैनेजमेंट से, बहुत जल्द आपको हिंदी में भी देखने को मिलेगा बच्चे, ठीक है। तो अंगोला और नामीबिया किस रेखा से विभाजित है? 16th parallel line. 49 आपको याद है यूएसए और कनाडा है। ब्लू लाइन और 31 parallel line, blue line Israel और लेबनान के बीच और 31 इराक और ईरान के बीच, 38 South Korea and North Korea, ठीक है। सवाल number 38, where is the headquarters of United Nations Human Right Council? संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद का मुख्यालय कहां है? जल्दी।
संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद की बात करें तो ये जिनेवा में है। कहां पे? और मानवाधिकार दिवस कब मनाते हैं? 10 दिसंबर को। कब मनाते हैं? 10 दिसंबर को मनाते हैं, बिल्कुल याद रखना। तो हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड, 15 मार्च 2006 को स्थापना। और अध्यक्ष की बात करें एलिजाबेथ चीची फिसलबर्गर। अब बर्गर से याद रखना कि भाई चीची गोविंदा को बोलते थे, चीची ने बर्गर को देखा और फिसल गया, याद रहेगा। चलो आगे देखो, सवाल नंबर 39, ऑटोमोबाइल निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषक नहीं छोड़ता है? Automobiles don't release which of the following pollutants? Sulphur dioxide, nitrogen oxide या रेडियो एक्टिव पॉल्यूटेंट्स या हाइड्रोकार्बन। सवाल नंबर 39, जल्दी। हाँ बच्चे 10-15 पे ntpc का है, लेकिन विदाउट ऑप्शन है, वो बिना ऑप्शन का खेल खेलते हैं वहां। तो ऑटोमोबाइल निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषण नहीं छेड़ता है? रेडियो एक्टिव पॉल्यूटेंट्स। जबकि ये छोड़ेगा, ये छोड़ेगा, ये छोड़ेगा, तो ये कौन छोड़ता है? ये छोड़ता है भैया रेडियोधर्मी कचरे, परमाणु रिएक्टर। रेडियो एक्टिव वेस्टेज कौन छोड़ेगा? तो जितने भी न्यूक्लियर रिएक्टर हैं वहीं से ये जारी होगा, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। सवाल number 40, which of the following propose the term ecosystem? पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रस्ताव किसने रखा? जल्दी, किसने रखा बताओ। सवाल नंबर 40, पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रस्ताव किसने रखा? जल्दी बच्चे, क्या होगा जवाब इसका? टैंसले ने रखा। किसने रखा? टैंसले ने रखा। अभी अनअकैडमी पे क्विज है बच्चे हिस्ट्री का, 260523 इसका कोड है। क्या है? 260523। कोड क्या है बच्चे? 260523, याद रहेगा। अभी अनअकैडमी पे क्विज होगा हिस्ट्री का जिसका कोड है 260523, 260523, ठीक है। तो इकोसिस्टम शब्द का पहली बार प्रयोग 1935 में टैंसले ने किया। किसने किया? टैंसले ने किया। किसने किया? टैंसले ने किया, याद रहेगा।
260523। क्या कोड है बच्चे? 260523 ये कोड है। कैसे ज्वाइन करना है? एसएससी वाले में अपना गोल सेलेक्ट करना है, एसएससी एग्जाम, फिर मेरे नाम को सर्च करना रोहित कुमार, और फिर यहां पे टेस्ट जो बनी है यहां पे देखो टेस्ट, इस पे क्लिक करना, फिर टेस्ट ज्वाइन क्विज करना, और जो कोड मांगेगा तो ये कोड डाल देना 260523। क्या डालोगे? 260523 कोड डाल दोगे, पहुंच जाओगे वहां। इसके अलावा याद करिए कल से दोपहर 12 बजे पूरा रणनीति बनाएंगे कि कैसे ntpc को क्रैक करना है, ठीक है, CBT 1 कम समय में। तो ज्वाइन करना ना भूलें, 12 PM, referral code BABA10, जिससे आपकी gs की जिम्मेदारी हमारे ऊपर है, बस केवल आप पढ़ने की तैयारी करिए। साथ ही साथ आपको रीजनिंग और मैथ्स कहां मिल जाएगा? अनअकैडमी पे मिल जाएगा, जिनसे भी आप पढ़ना चाहते हो, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है बच्चे। तो याद रहे कल दोपहर 12 बजे ntpc का क्रैश कोर्स 5000 प्लस सवालों की सीरीज, जिसमें से पहला हिस्ट्री की शुरुआत है, कल दोपहर 12 बजे। कैसे ज्वाइन करें? सबसे पहले अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद उसे ओपन करें। ओपन करने के बाद यहां पर आप मोबाइल नंबर डाल दें अपना और 6 डिजिट OTP पे क्लिक करें। जैसे क्लिक होगा, क्लिक करने के बाद अपना गोल सेलेक्ट करना, रेलवे एग्जाम। क्या सिलेक्ट करोगे? रेलवे एग्जाम सेलेक्ट करोगे। देखो यहाँ पे है ना, ये जो सर्च है यहाँ पे सर्च करोगे, जैसे रेलवे एग्जाम आएगा फिर गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना। जैसे क्लिक करोगे पूछेगा कितने मंथ का था। आप खुद सोचो CBT 1 और CBT 2, तभी तो ntpc क्रैक करोगे। साथ ही साथ ग्रुप डी का भी एग्जाम है, तो एक बार में पैसा लगा दें, यानी 12 महीने के लिए फी 5000 है और 24 महीने की फी 6000 है। जैसे आप यूज करते हैं रेफरल कोड BABA10 BABA10, ये घटकर 6400 हो जाता है और 5045 हो जाएगा। अब आप स्पेशल क्लास करते हैं, बिल्कुल करते हैं सर, वहां भी आपको क्रेडिट पॉइंट मिलते हैं, उससे भी आप 10% का रिबेट उठा सकते हो, यानी 4000 में एक साल तक बिल्कुल मैथ्स और रीजनिंग gs सब कुछ इंक्लूड। ठीक है बच्चे, कैसे पेमेंट करना चाहें तो आपके पास अगर क्रेडिट कार्ड है तो EMI में, या फिर डेबिट कार्ड यानी ATM है तो आप पे कर सकते हो। ठीक है, बस रेफरल कोड याद रखना BABA10 BABA10। आज का सेशन अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, कमेंट्स करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। मैं PDF pin करवा दूंगा वीडियो के नीचे। ठीक है बच्चे, तो मिलते हैं अभी क्विज में।